हेलो हेलो हेलो, स्वागत है आप सभी का Fun Doo Testers में। आज के Postman के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं pre-request script and test script क्या है। हमें कोई भी एपीआई में डायनेमिक डेटा पास करना है या उसके बाद हमने जो भी एपीआई ट्रिगर किया और उसको टेस्ट करना है, हमें कुछ डेटा वैलिडेट करना है। फॉर एग्जांपल उसका रिस्पॉन्स क्या आ रहा है या हम कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि फॉर एग्जांपल हमने लॉगिन किया तो लॉगिन के बाद हमें उसका टोकन मिलेगा, तो टोकन हमें मिल रहा है या नहीं एपीआई में, तो वो बेसिक असर्शन होता है। जो रिस्पॉन्स में हम कुछ डेटा एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो डेटा रिस्पॉन्स में है या नहीं, तो उसके लिए दो चीज़ यूज होता है, एक तो Pre-Request script एंड दूसरा है Test script. ये दोनों हम आज डिस्कस करने वाले हैं और उससे पहले ये वीडियो को लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा और Fun Doo Testers को जरूर सब्सक्राइब करिएगा।
Camera rolling action.
तो चलते हैं हम Postman की स्क्रीन पे। यहाँ पे हमने अर्लियर सेशंस में हमने डिस्कशन किया है कि पैरामीटर्स क्या है, हमने पैरामीटर्स में कोई ना कोई वैल्यू पास किया है। ऑथराइजेशन हमने अभी तक डिस्कस नहीं किया। ऑथराइजेशन हम जब रियल टाइम एपीआई में काम करना स्टार्ट करेंगे then we will understand different auths क्या है, ये सारे ओथ के बारे में हम डिस्कस करेंगे तब डिटेल में, क्योंकि अभी टेस्ट एपीआई में हमारे पास टोकन नहीं है। उसके बाद हेडर्स, तो हेडर्स में हमने ये सारा डेटा पास किया है। हेडर्स भी हम डिस्कस करेंगे, हेडर्स में क्या क्या डेटा जाएगा इन डिटेल में। और बॉडी हमने पोस्ट एपीआई के लिए हमने ऑलरेडी बॉडी पे काम किया है, बॉडी में हम ये डेटा पास कर रहे हैं। अब बात आती है pre-request script. Pre-request script क्या हो गई, ये रिक्वेस्ट एग्जीक्यूट होने से पहले ही हमें कुछ डायनेमिक डेटा पास करना है। या फिर रियल सिनारियोस में क्या होता है कि हमने ए एपीआई को ट्रिगर किया, उसमें से हमने को कुछ डेटा मिला, उसके बाद वो सेम डेटा हमें बी रिक्वेस्ट में पास करना है, तो तभी Pre-Request का रोल आता है। या बहुत सारे सिनारियोस में हमें डायनेमिक डेटा पास करना है। फॉर एग्जांपल ये निशांत है, निशांत की जगह पे ईमेल आईडी है, तो एवरी टाइम हमें नया ईमेल से यूज़र क्रिएट करना है, तो एवरी टाइम तो हम इस पे एडिट करके अपडेट करके रन नहीं कर पाएंगे, तो उसके लिए कोई ना कोई सॉल्यूशन होगा, तो वो सॉल्यूशन हमें मिलेगा Pre-Request script. जो स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट होगा उससे पहले वो डेटा डायनेमिकली चेंज कर देगा। और लास्ट में आता है टेस्ट। टेस्ट में हम डेटा को वैलिडेट करेंगे, जो भी डेटा को हमें वैलिडेट करना है वो हम वैलिडेट करेंगे। तो सबसे पहले समझते हैं Pre-Request script क्या है। तो यहाँ पे एवरी टाइम मैं यहाँ पे नेम को स्टेटिक पास कर रहा हूँ। एवरी टाइम जब भी मैं ये रिक्वेस्ट पास करूँगा उसका नेम स्टेटिक ही रहेगा, निशांत ही रहेगा। बट अब ये मेरे को नहीं चाहिए, मेरे को अलग अलग नाम पास करना है। तो यहाँ पे Pre-Request script में यहाँ पे मैंने एक जावा स्क्रिप्ट कोड स्निपेट ऐड किया है, उसमें एक मैंने फंक्शन बनाया है और फंक्शन में कैरेक्टर डिफाइन किया, मेरे को क्या क्या कैरेक्टर्स चाहिए, A to Z capital letter में चाहिए, स्मॉल लेटर में चाहिए, जीरो टू ये एट्टी नाइन नंबर्स चाहिए। और उसके बाद मैं फॉर लूप चला के वो लेंथ के हिसाब से डेटा पिक कर रहा हूँ और यहाँ पे मैंने डिफाइन किया है, जब भी मैं ये फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ जनरेट रैंडम टेक्स्ट, तब मेरे को 10 कैरेक्टर्स चाहिए, 12 कैरेक्टर्स चाहिए, उसके हिसाब से ये मेरे को एक स्ट्रिंग जनरेट करके देगी। और फिर मैं P M environment variables dot set, तो P M environment dot set और ये मेरे को रैंडम टेक्स्ट करके एक वेरिएबल सेट हो जाएगा और उसमें रैंडम टेक्स्ट का डेटा मिल जाएगा। Don't worry about in detail if you are not able to understand, हम उसको डिटेल में डिस्कस करेंगे आगे, बट अभी मेन मेरा एम है कि आपको डेमो दे ताकि आपको समझ में आए कि एक्चुअल में ये काम कैसे करता है। तो यहाँ पे हमें एक डेटा मिल गया रैंडम टेक्स्ट, तो ये रैंडम टेक्स्ट का डेटा हमें यहाँ पे बॉडी में पास करना है और वो कैसे पास करना है, सिंपल वे में। जो भी डायनेमिक डेटा है Postman में वो हमें यहाँ जैसे ही हमने डबल फ्लावर ब्रेसेस में पास किया, सेम जगह पे हर एक डेटा डबल फ्लावर ब्रेसेस में पास होता है। तो ये हमने रैंडम टेक्स्ट का डेटा पास कर दिया यहाँ पे। अब मैं जैसे ही एपीआई को हिट करूँगा तो यहाँ पे मेरे को आ रहा है एरर। अब मेरे को कैसे पता चला कि इसने रैंडम टेक्स्ट में क्या डेटा पिक किया है और मेरे को एरर्स क्यों आ रहा है, तो वो देखने के लिए हमें जाना पड़ेगा कंसोल में। तो ये आप व्यू में जाओगे, व्यू में ऑप्शन आएगा शो Postman कंसोल और आपको कंसोल को ओपन कर लेना है। और हमने जो जो अभी रिक्वेस्ट हिट किया था वो हमें रिक्वेस्ट यहाँ पे दिख रही है। ये मैं क्लियर कर देता हूँ कंसोल का विंडो, यहाँ पे कोई भी रिक्वेस्ट नहीं है। अब ये जैसे ही मैं रिक्वेस्ट को सेंड करूँगा वो डेटा कंसोल में ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पे ये रिक्वेस्ट का डेटा कंसोल में ऐड हो गया। यहाँ पे हमें 400 रिस्पॉन्स मिल रहा है, ये सेम यहाँ पे देख सकते हैं 400 बेड रिक्वेस्ट है, तो हमें वहाँ पे 400 रिस्पॉन्स मिल रहा है। अब हमें इसको एक्सपांड करना है तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें दिखती है, नेटवर्क, रिक्वेस्ट हेडर्स क्या है, जो जो डेटा हेडर्स में गया है, लाइक एप्लीकेशन स्लैश जेसन और ये सारा डेटा हेडर्स में गया है। उसके बाद रिस्पॉन्स हेडर्स आया, रिस्पॉन्स बॉडी में हमें ये रिस्पॉन्स मिला था एच टी एम एल फॉर्मेट में, ये यहाँ पे हमें रिस्पॉन्स मिला। तो वो सारी चीज़ें देख सकते हैं। बट मेन चीज़ होता है रिक्वेस्ट क्यों फेल हुआ, तो वो रिक्वेस्ट क्यों फेल हुआ उसको समझने के लिए हमें मेन चीज़ देखना होता है request headers and request body. ये दो चीज़ से हमें पता चलेगा कि रिक्वेस्ट क्यों फेल होता है। तो ये रिक्वेस्ट पे हमने ये जेसन पास किया था। अब ये जेसन में गलती क्या है, अब मेरे को एक्सपीरियंस है, मैं बोल दूंगा सीधा कि यहाँ पे डबल कोट मिसिंग है, नेम के आसपास डबल कोट होना चाहिए। वो हमने डिस्कस किया था जेसन के वीडियो में। हमने जब गेट रिक्वेस्ट इनिशियली में समझा था तब मैंने समझाया था कि जेसन रिक्वेस्ट कैसे बिल्ड होता है। अगर आपको पता नहीं है तो आप वो वीडियो अगर फिर से जाके देख सकते हो। बट आपको रिक्वेस्ट बॉडी में स्ट्रक्चरली कोई मिसमैच दिख रहा है तो सिंपली आप एक वेबसाइट है जेसन लिंट करके, वो वेबसाइट में जाना है, ये डेटा पेस्ट करना है और जैसे ही वैलिडेट करेंगे यहाँ पे वो बता देगा कि expecting string number null got undefined. तो यहाँ पे ये मिसिंग है, ये बेसिकली यहाँ पे स्ट्रिंग है तो यहाँ पे डबल कोट मिसिंग है। ये जैसे ही मैं डबल कोट ऐड करूँगा तो वो डेटा वैलिड हो जाएगा। अब मैं जैसे ही सेंड करूंगा तो ये बोलेगा कि ये डेटा वैलिड है, ये जेसन वैलिड है। सिमिलर में यहाँ पे भी मेरे को डबल कोट ऐड करना पड़ेगा, तो ये मैं यहाँ पे मैं डबल कोट ऐड कर देता हूँ।
सेंड किया, ये रिक्वेस्ट चल गया। अब मैंने सेंड किया, आपने देखा कि ये डब्ल्यू आर समथिंग कुछ ये स्ट्रिंग में जा रहा है। अब मैं दूसरी बार सेंड करूँगा, ये डेटा चेंज हो गया। ये थर्ड बार चेंज हिट किया, ये डेटा चेंज हो गया। तो एवरी टाइम जब भी मैं इसको ट्रिगर करूँगा वो डेटा चेंज हो जाएगा। तो हमें समझ में आया कि Pre-Request script का पर्पस क्या है। अब हम देखते हैं टेस्ट में। तो टेस्ट में यहाँ पे बहुत सारे प्री डिफाइंड उसने स्क्रिप्ट बना के दिया है। अब यहाँ पे है स्टेटस कोड वैलिडेशन। तो अगर मेरे को स्टेटस कोड को वैलिडेट करना है, फॉर एग्जांपल ये मैंने ऐड किया तो अपने आप यहाँ पे कोड स्निपेट बन के एक रेडी हो गया। दो लाइन का कोड स्निपेट है। तो यहाँ पे सिमिलर वे में, यहाँ पे सिमिलर वे में एक फंक्शन बनाया है P M environment dot get. तो ये एक मेन चीज़ होती है, इससे ही वो सारा डेटा वो वैलिडेट होता है। तो पी एम एनवायरनमेंट ये उसका वो टाइप हो गया। तो सिमिलर वे में यहाँ पे ये P M environment dot set है। तो यहाँ पे ये मेन लाइन में क्या आ गया कि पी एम डॉट टेस्ट और यहाँ पे स्टेटस कोड ये स्ट्रिंग है। तो ये स्ट्रिंग में हम कोई भी वैल्यू ऐड कर सकते हैं हमारे हिसाब से। और ये फंक्शन ये उसका स्टैंडर्ड सिंटेक्स है। और हमें क्या मेक श्योर करना है कि P M dot response to have status two hundred। अब हमारे पास स्टेटस क्या आ रहा है, हमारे पास स्टेटस आ रहा है टू नॉट वन. अब ये फंक्शन पास हो रहा है या फेल हो रहा है वो मैं कैसे मेक श्योर करूंगा। यहाँ पे मैंने सेंड कर दिया बट यहाँ पे तो टू नॉट वन वो एक्सपेक्टेड रिस्पॉन्स आ गया। तो वो मेक श्योर करने के लिए हमें ये पूरा कलेक्शन को रन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ऑप्शन है रन कलेक्शन का, ये थ्री डॉट के ऊपर कलेक्शन को सिलेक्ट करिए, थ्री डॉट में रन कलेक्शन का ऑप्शन है और हमें जो भी रिक्वेस्ट को सिलेक्ट रन करना है वो हम रन कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे को सिर्फ पोस्ट रिक्वेस्ट को ही रन करना है। तो पोस्ट रिक्वेस्ट को मैंने सिलेक्ट किया, रन एपीआई टेस्ट, और यहाँ पे आ रहा है ये उसका स्टेटस आ गया फेल। और स्टेटस फेल क्यों आ रहा है, expected response to have status code 200 but got 201। अब मैं फिर से इसको 201 कर देता हूँ कि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कलेक्ट इसका रिस्पॉन्स 201 हो, तो ये सिनेरियो में ये पास होना चाहिए। तो यहाँ पे कोई भी चीज़ का चेंजेस करने से इसके बाद हमें मेक श्योर करना है कि उसको सेव कर रहे हैं, अदरवाइज वो पिक नहीं करेगा, जो रिसेंट चेंजेस है वो पिक नहीं होगा। तो मैं फिर से यहाँ पे जाता हूँ, रन अगेन करता हूँ, तो अब यहाँ पे टेस्ट पास हो गया। तो ये बेसिकली पर्पस है टेस्ट का। अब सिमिलर वे में हम यहाँ पे अलग अलग टेस्ट ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मेरे को अप्रोप्रिएट कोई स्ट्रिंग को चेक करना है, मैं यहाँ से लीडर कॉपी कर रहा हूँ और लीडर को मेरे को मेक श्योर करना है कि वो रिस्पॉन्स में लीडर है या नहीं। तो मैं इसको सेव करता हूँ और मैं रन अगेन करता हूँ, तो यहाँ पे आ रहा है बॉडी मैचेस स्ट्रिंग। अब उसके बाद मैं लीडर के अलावा कुछ डमी डेटा पास कर रहा हूँ, टेस्टर वन टू थ्री, तो ये डेटा रिस्पॉन्स में नहीं है, तो उसको मैं अगर जैसे ही रन करूँगा तो वो फेल होना चाहिए। तो रन अगेन, और ये बोल रहा है कि tester one two three that particular response to include tester one two three वो इसमें नहीं है, तो ये असर्शन एरर हुआ, ये फेल हो गया। तो बेसिकली हम यहाँ पे अलग अलग डेटा का टेस्ट ऐड कर सकते हैं, हमें जो भी चीज़ें को टेस्ट करना है वो ये पूरा हम डिटेल में समझेंगे जब हम नेक्स्ट सेशन से ट्रेलो का रियल टाइम एपीआई यूज़ करने वाले हैं और वो कलेक्शन कैसे दिखेगा उसका मैं आपको डेमो देता हूँ, उसका वही उसका भी मैं आपको वॉक थ्रू करवाता हूँ। तो हम ट्रेलो का बेसिकली कलेक्शन बनाने वाले हैं।
और ये कलेक्शन में हमारे पास बहुत सारे रियल एपीआईस है, कार्ड्स है, ये सारी एपीआईस को हम चेक करेंगे। उसमें बहुत सारे डेटा, अलग-अलग डेटा रियल टाइम में कैसे काम करता है, मल्टीपल पैरामीटर्स है, मल्टीपल एनवायरनमेंट है, तो वो सारी की सारी चीज़ें हम नेक्स्ट सेशन से समझने वाले हैं। हम सारी चीज़ समझेंगे कि कलेक्शन में रियल टाइम में डायनेमिक डेटा कैसे पास करने हैं, Pre-Request में एक्चुअल में हमने क्या-क्या टेस्ट लिखना चाहिए, टेस्ट में हम क्या-क्या वैलिडेट करेंगे। अगर सिक्वेंशियल एपीआई है, फॉर एग्जांपल चार एपीआई है, एक एपीआई का डेटा दूसरे एपीआई में जा रहा है, दूसरे का डेटा तीसरे एपीआई में जा रहा है, उसके बाद कलेक्शन का डेटा हमने एक्सएमएल फाइल में स्टोर किया है तो वो एक्सएमएल फाइल से वो डेटा कैसे पिक करेगा, ये ट्रेलो के एपीआई से हम रियल टाइम सारा सिनारियो डिस्कस करने वाले हैं। तो आगे का सेशन बहुत इंटरेस्टिंग और इंसाइटफुल बनने वाला है। तो मेक श्योर आप चैनल पर नए हो तो ये वीडियो को लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा और Fun Doo Testers को सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।